नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे Tata Steel Stock के बारे में। चूंकि इस स्टॉक ने 52 वीक हाई को ब्रेकआउट कर दिया और आगे के टेक्निकल ट्रेंड को समझे, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे। यहाँ देखेंगे तो ये दो दिन का मिला करके है, 10% के आसपास की तेजी दिखी है। पिछले दो दिनों में कुछ भी इंडिविजुअल बड़े न्यूज या अनाउंसमेंट नहीं दिखेंगे, सभी कॉमन न्यूज ही ट्रेंड होते दिख रही है। लेकिन जो टेक्निकल ट्रेंड्स हैं वो काफी आउटस्टैंडिंग है। वॉल्यूम भी देखेंगे तो इस स्टॉक में जो वॉल्यूम रहा है वो वॉल्यूम का भी बड़ा ब्रेकआउट दिखा। आज के वॉल्यूम्स तो शो नहीं हो रहे हैं, लेकिन हिस्टोरिकल अगर वॉल्यूम को देखेंगे पास्ट वन मंथ के <clears throat> तो यहाँ पता नहीं कुछ एनएसई का शायद सर्वर डाउन हो, लेकिन एक बड़े वॉल्यूम के साथ इस स्टॉक में जो है ब्रेकआउट होते दिखा। यहाँ देखेंगे तो वॉल्यूम 123 मिलियन के आसपास का रहा था, जो कि रिसेंट के हाईएस्ट वॉल्यूम है, उसके साथ इस स्टॉक ने ब्रेकआउट करा। अब एक बार इस स्टॉक को देखें, इससे बढ़िया है कि यहाँ डब्ल्यू पैटर्न करके जो है पूरे सेक्टर भी ब्रेकआउट करते दिख रहा है और ये अपने सेक्टर को जो है ऑलरेडी आउट परफॉर्म करते दिख रही है। तो जिस प्रकार से हमने ये ऑलरेडी हमने कहा था आपको कि ये आप शॉर्ट नहीं करेंगे, लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी को लेंगे। इस समय मुझे लगता है कि 144 के एसएल को फॉलो करके इसमें लॉन्ग बने रह सकते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि पहला टारगेट 172 और दूसरा 220 प्लस जैसा ट्रेंड आपको दिख सकता है। ये ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट है। लास्ट टाइम में अगर आप देखेंगे तो ऑल टाइम हाई का ब्रेकआउट कहाँ हुआ था, ये वाला लेवल है, ये वाला लेवल जहां से इसने ऑल टाइम हाई के ब्रेकआउट करे थे। इस ब्रेकआउट के बाद स्टॉक का टेक्निकल ट्रेंड कितने परसेंट के रहे थे उसको समझेंगे। यहाँ देखें तो ये लगभग लगभग 100% के रिटर्न रहे थे। अगेन सेम पैटर्न से, सेम ब्रेकआउट से अगर आप ट्रेंड लेते हैं तो ये देखेंगे तो 220 प्लस तक का लेवल दिखता है। तो मुझे लगता है कि टेक्निकली 170 और 220 जैसा टारगेट मैक्सिमम टू मंथ से वन ईयर के ड्यूरेशन में दिख सकता है। आरएसआई थोड़ा ऊपर है तो थोड़ा कॉशन बरतेंगे। कॉशन क्या बरतेंगे, मतलब कि इस स्टॉक को बिटवीन 146 और 154 के बीच में एकुमुलेट करेंगे धीरे धीरे। और अगर आप इन्वेस्टर हैं तो एसएल नहीं भी लेंगे तो चलेगा, आ, <clears throat> या फिर एसएल को 138.40 कर देंगे और ये टेक्निकल आउट परफॉर्म कर सकता है। अगर आप ट्रेडर हैं तो ये जो नीचे वाला एसएल है, ये वाला जोन है 138.40 के एसएल को लगा करके लॉन्ग टेक्निकली ट्रेंड जा सकते हैं। फ्रेश बाइंग करेंगे, क्वांटिटी स्मॉल रखें, जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं वो एग्जिट।